अलो दोस्तों कैसे हैं आसा करता हूँ आप सभी अच्छे हैं और हमारे इस कोर्स को जो है आप लाइक कर रहे हैं सब्सक्राइब कर रहे हैं और अपने दोस्तों के साथ सेयर कर रहे हैं knowledge जो है हमेशा share करनी चाहिए दूसरों के साथ तभी जो है fruitful होता है आज हम अपने economist के course में एक नया topic लेके आया है इस topic में हम सिखने वाले है types of market हम देखेंगे कितने types के market होते हैं उनके बीच क्या different है क्या characteristics है हर market की ठीक है तो चलिए फिर हम course को start करते हैं अगर अभी तक आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो आप subscribe कर लिजिए चैनल को ताकि आपको कोई भी मैं वीडियो अप्लोड करूँ तो आपको जो है notification मिल जाए तो चलिए फिर start करते हैं first market है मारे पास perfect competition ऐसा market जहां पे जो competition है seller की बीच वो कैसा हो perfect हो यानि हर seller को एक अच्छी opportunity मिल रही हो कि वो खुद का जो है product जो है market में sell कर सके आप जब मंडी जाते हैं आपने सबजी मंडी देखी होगी तो वहाँ पे जितने भी हमारे seller है वो क्या करते हैं उनकी जो मंडी है माल जी हमारी मंडी है तो उनकी जो entry है मंडी में वो क्या है free entry है उनकी जो entry है exit है उसमें किसी प्रकार का क्या है रोक डोक नहीं है वो अपने सामान को जो है मंडी में जाके बेश सकते हैं ठीक है तो यहाँ पे जो perfect competition हुआ जो कि जितने भी seller है सभी जा सकते हैं और अपने सामान को जो है बेश सकते हैं sell कर सकते हैं तो जो characteristic हो गया perfect competition का वो क्या हुआ पर very large number of forms हमारे जो फर्म है माल यह फर्म A है फर्म B है फर्म C है इनके द्वार जो product बनाया गया है वो product जो है market में जो है क्या हो सकता है sell किया जा सकता है किसी परकार का restriction market में नहीं है इनके product को sell करने में तो यहाँ पर क्या हो जाएगा number आप जो फर्म है वो ज्यादा है और जो product है इनका homogeneous product है यानि जो product बना रहा है वही BB बना रहा है वही CB बना रहा है ऐसा कोई कुछ नहीं है कि जो है इनके बीच different है अगर यह rice sell कर रहा है तो BB हमारा क्या करेगा rice sell करेगा CB rice sell करेगा तो इनके बीच जो competition होगा वो किस type का होगा perfect competition यहाँ पे जो entry है market में इन फर्म केया वो क्या है seller का वो free है यह अपने से free में entry भी कर सकते है market में और जब इनकी इच्छा ना हो यह market से pull out भी कर सकते है अपने आपको तो चल्ड़ें second type का market देखते हैं second type का market है monopoly market monopoly वर्ट से ही समझ में आ रहा है कि हमारा जो product है उस पे किसी एक firm का क्या हो monopoly हो यानि वो firm company he decide करेगी product का price क्या रखें product की quality कैसे रखें product को किस एरिया में sell करें या ना करें यह हर चीज़ जो किस पर depend करेगा single firm पर depend करेगा यानि जो उस product को बनाने वाली company होगी manufacturing company होगी that will decide इन भी cherry आता प्रोड़क्ट से रहा है वो प्रोड़क्ट में क्या होती है किसी एक single firm की होती है और यह restricted entry होती है ऐसा नहीं कि एक company A है इसने कोई product बनाया P product तो इस product को कोई दूसरी company भी जो है नहीं बना सकती है ऐसा इसलिए क्योंकि जो company A है वो patent ले लेती है जब कोई भ can't manufacture that product ठीक है तो यहां पर जो है restricted entry हो जाती है हो जाती है दूसरे company की तो यहां पर जो product होता है वो क्या रहेगा unique रहेगा no substitutes available जो product भी बनाया है company A ने वो company B भी नहीं बना सकती ना ही उसके substitute जो है available रहते है market में जिसके कारान जो company A है वो पूरी तरह से market में क्या बनाती ह तो यह उस product का monopoly price जो इफिक्स के त्वारा किया जाएगा firm A के त्वारा ही किया जाएगा क्योंकि firm A ही only company है जो product P को क्या कर रही है manufacture कर रही है तो यहां पर जो competition होगा वो क्या हो जाएगा imperfect हो जाएगा क्योंकि जो आप the number of manufacturer वो क्या है K1 only one है और perfect competition में क्या होता है number of seller limitation न तो number of seller है वो one है number of seller कितने भी हो सकते हैं लेकिन जो number manufacturer है वो कितना होगा एक ही होगा और जो manufacturer है वह ही decide करेगा कि market में जो है product की price क्या रखी जाए तो यह क्या होगी हमारा imperfect competition monopoly market का जो जापल है हमारा pharmaceutical जो है कि जापल है अगर माल लीजे कोई भी pharmaceutical company कोई ड्रग बनाती है तो government क्या करती है उसको 20 year का patent देती है तो उस 20 year में only that company can manufacture that drug ठीक है उस 20 years के धर्मियान कोई दूसरी company जो है उस product को manufacture उस ड्रग को नहीं कर सकती है तो यहापे क्या हो गया जो company drug बनाई थी drugs बनाई थी उस company का monopoly हो गया उस drugs में तो दूसरी company नहीं manufacture कर सकती यानि that company will decide what price should be fixed चलिए next type का market दखते है नेस्ट है हमारा monopolistic competition जैसे हमने perfect competition देखा था उसी परकार हमने monopoly में देखा imperfect competition है तो उसी परकार का competition होता है monopoly competition यहाँ पर क्या होता है नंबर आप जो फॉर्म्स है वह कितने है बेरी लार्ग में ऐसा कोई limitation नहीं है जैसा monopoly में था कि number manufacturer क्या होंगे एक ही होगा यहाँ पर limitation नहीं है कितने भी फॉर्म्स हो सकते है जो प्रोड़क्ट हो हमारे क्या करेंगे manufacture करेंगे ठीक है यहाँ जो है जो प्रोड़क्ट होगा हर company का जो है अलग-अलग होगा लेकिन वो क्या हो एक दूसरे से close रहेंगे जैसे आप soap का example ले लिजिए तो soap हमारा कई कमपनियों का आता है हमारा super area हो गया लाइब बॉय हो गया डिटॉल हो गया तो ऐसे बहुत सारे एक जांपल है हमारे soap के उसी प्रकार आप notebook के ले लिजे notebook में हमारा classmate का notes आता है और दूसरी खोतकी कंपनियों का भी जैसे बीजय लक्ष्मी ऐसे टाइप के हमारे आप जो है notebook आते है मार्केट में तो यहाँ पर मोनोपॉलिस्टी कंप्टीशन में क्या हो गया आपके नंबर आप जो फॉर्म्स है वो लार्ज है और जो कोई भी प्रोड़क्ट है उसका क्या है अवे लेकिन हमारे मोनोपॉलि मार्केट में यह था नहींवे लेबल था इसलिए हो हमारा क्या था in perfect कंप्टीशन था लेकिन मोनोपॉलिस्टी कंप्टीशन में क्या है यहाँ पे जो क्लोस संफिश्टूट्स अवे आए और लार्ज नंब्र आपंस के लॉट posa अ ठीक है तो चल्जिए दूसरा देखते हैं पर ना मार्केट है मारा ओल्हों पॉली जो पॉली में क्या होता है जो हमारे नंब्र आप फर्म फोटेम किया होते हैं रखिकेट होते हैं लेकिन मों पॉली की तरह नहीं होता है एक कि दूसरे पर अगर मांले सिर्ख से माटेयल दे रहा है तो अगर के से मेंथियन और तो यहां पर प्रोड़क्ट होगा वो हमारा homogeneous हो सकता है यानि same product हो सकता है यानि थो थोड़ा बहुत differentiated हो सकता है यानि जो उनका substitute से वो available हैगा जैसे अगर माली जे company यहने shop बनाया तो company भी भी shop बनाएगी लेकिन वो different रहेगा यहाँ पे जो है जो monopolishtic competition में हमने देखा था कि close sufficient available है यहाँ भी available है लेकिन but condition क्या है यहाँ पे number of firm जो है limited है और हर एक firm जो है एक दूसरे पे interdependent है यानि एक की गारी दूसरे की विना नहीं चल सकती polym होता है एक दूसरे को सारा देंगे तब ही business क्या करेगा run करेगा और उल्गो पोली में अगर business करना है आपको ओल की polymarket में तो यहाँ पे जो entry है क्या है वो difficult है एक छोटा सा topic है काटेल काटेल आपके exam में आ सकता है कि काटेल क्या होता है यह आप जो हर जगा देखते होंगे कंपनियों में देख सकते हैं कंपनियों के बीच किया जाता है पर लोगों के बीच क्या जाता है जो different manufacturers होते हैं या different seller होते हैं वो खुद के बीच एक क्या करते हैं एक काटेल बनाते हैं तो काटेल क्या होता है basically it is an agreement among few firms to jointly determine their output and pricing of products so that they can maximize their profit मान लीज़े कुछ manufacturer है A B ठीक है and C यह क्या है तीन हमारे पास company है जो कुछ product क्या करते हैं manufacturing करते हैं अब इन तीनों के जो हमारे CEO थे क्या किये हैं एक दिन बैठें तीनों साथ में और तीनों ने decide किया कि चलो भाई ऐसा करते हैं कि हम अपने product की जो price है हम fix कर लेते हैं कि हम यह product को इतने ही price में बेचेंगे और कितना output करेंगे वो भी policy है decide करेंगे यह तीनों मिलके decide कर लेंगे कि हमें कितना produce करना है किस price में बेचना है तो इससे क्या होगा तो इससे क्या होगा इससे जो है हमारा product जो था उसके price में क्या है हमें जो है उपर नीचे देखना पड़ेगा माल लीजे पहले मार्केट में क्या था मार्केट में जो प्रोडक्ट थी उसकी डिमांड बहुत जादा थी लेकिन जब इन तिरों ने ग्रूप बना लिया इन्होंने एक काटेर बना लिया तिन्होंने क्या कर दिया सप्लाई कम कर दी मार्केट में इन्होंने बोला कि भाई आउट्पुट कम कर दो उससे क्या होगा कि डिमांड तो ज्यादा है मार्केट में तो हमारा जो प्राइस से क्या होगा बढ़ जाएगा हमने लॉप सप्लाई लॉप दिमांड पहले ही पढ जैसे ही यहाँ पर supply कम कर दिया अभी demand market में ज्यादा है अगर demand ज्यादा है supply कम है तो हमारा price क्या होगा product का जो हमारा price of product क्या हो गया वो हमारा increase कर जाएगा तो इनका जो profit margin था profit हम क्या लिखते थे profit is equal to revenue generated minus cost of production तो इनका जो profit है वो increase हो जाएगा तो लेक्सल जो है हमारा illegal है अगर कमपनिया काड़ेल बनाती है जुसे से मिलके अगर इस चीच को government को पता चल जाता है कि फ़ला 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 company ने मिलके एक काड़ेल बनाया है तो government उनके खिलाप जो है excel ले लेगी ठीक है तो चलिए आल लेक्टर को यह फिनिस करते हैं आज हम लोगों ने क्या सीखा perfect competition तो वहाँ पर 4 option देते हैं एक option जो है correct होगा तीन जो है incorrect होगे ठीक है इस चाहिपर question आ सकते हैं तो आपको जो है इसको अच्छे सा समझना है अगर आप नहीं समझे तो आप जो दुबारा वीडियो को देखिए अगर आप lecture को like कर रहे हैं तो जो है आप चैनल को subscribe करिए और प्लीज सपोर्ट माई चैनल तो चलिए भी राज लेक्चर को फिनिस करते हैं नेक्स क्लास में जो है हम लोग एक ने टापक के साथ मिलेगे तब तक के लिए thank you for learning